हेलो दोस्तों जेकने दोसमें आपका स्वागत है और आज दोस्तों मैं आप लोगों को Samsung Galaxy Tab S6 Lite का एक Unboxing और एक Handzone देने वाला हूँ Samsung Galaxy Tab S6 जो ओविस्टे एक Flagship लेवल का Tablet है वो आपको 60,000 और उसके ऊपर मिलता है Samsung ने उसके अलावा दूसरे लोगों को मौका दिया है कि अगर आप उतना ज़्यादा spend नहीं कर सकते हैं और अगर आपकी budget 30-35,000 के असपा से Tab S6 Lite आप यहाँ पर ले सकते हैं वैसे ही दोस्तों 28,000 से start होता है Wi-Fi only version और 32,000 का आपको Wi-Fi plus LT वाला मिलता है जिसमें आप 4G SIM card भी लगा सकते हैं देगे शुरू करूँ उससे पहले आपके concept में clear कर देता हूँ Samsung के Tab हो या किसी भी company का जो Tab होता है इसके fan अलग होते हैं अगर आपको बड़ा display चाहिए होता है फिलाल के लिए lockdown में तो भी आपको बता है ना लोग बहुत data consume कर रहे हैं तो movies वगरा देख रहे हैं, games किल रहे हैं तो उस बड़े से display में आपको मजा अलगी मिलेगा और S Pen के भी बहुत सारे fan है तो इसमें S Pen का support मिलता है तो बहुत सारे चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हैं प्रेसंटेशन वगरा के लिए और दूसरे की कामों के लिए दोस्तों टैबलेट्स काफी काम आते हैं तो इस हिसाब से इनकी audience अलग है तो उस हिसाब से products को Samsung ने target किया है तो मेरे कहल से आपको समझने आ गया होगा यह वीडियो दोस्तों वैसे आप देखते रही है इस वीडियो में आप लोगों को Samsung Galaxy Tab S6 Lite की सारी जानकरी यहाँ पर दे रहता हूँ तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों box कुछ इस तरह की मिलता है सामने देखेंगे Tab S6 बड़ा सा लिखा गया है ओपर light लिखा गया है हाँ तो यह miss मत करना और जो color मेरे पास आया हुआ है वह एक grey आपको एक green और एक pink color में भी मिलेगा जी हाँ ऐसे कुछ अतरंगी colors में आपको मिलता है और पीछे की तरफ दोस्तों ऐसे कुछ खास information है नहीं लेकिन यहाँ पर लिखा है made in Vietnam जी हाँ यह आपको बताना था है आज किल बहुत लफ़ड़े चलते हैं इंडिया चाहिना तो मैं सोचा बता दू खेर दोस्तों जाड़े विस नहीं करते हैं फटा वट से box को open करते हैं क्या बात है हमें हमारा tap मिलता है इसको इस कपड़े से बाहर निकाल देते हैं यह आ चुका है बाहर खिया बात दोस्तों बहुत थंडा हो गया मेरा इसी चल रहा था और यह दोस्तों आपको फूरा अब करते हैं तो जो बिल्ट यहां पर बॉड़ी मिलती है यह दोस्तों आपको 7 mm की थिकनेस पर मिलता है बहुत ही ज्यादा स्ली में आप देख सकते है और 467 ग्राम को आपको मिलता है और एक हाथ में दोस्तों यह ऐसे आ जाता है तो ज्यादा चौड़ा भी नहीं है आप आपको इस तरह की का वर्टीकल कुछ वामट में यहापर मिलता है तो देखने में दोस्तों जो बिल्ट है वो उसकी काफी ज्यादा डूरिबल है और कुछ इस तरह के आपको मिलता है फिसिकल और की बात करेंगे नीचे देखिए आपको टाइप-C पोर्ट मिलता है यहां एक और स्पीकर आपको आपको देखिए दिखें के दोस्तों एक और मिलता है उसके लबाब वॉल्म बटन से और नीचे की तरफ दोस्तों आपको यहां पर सिम ठोय मिलता है यहां पर अप सिफ एक सिम काड्र औरielle कर आई तो वो भी कर सकते हैं, SIM card obviously LTE version में लगेगा, जो Wi-Fi वाला होगा उसमें आप नहीं लगा सकेंगे, और पीछे देखेंगे दोस्तो single camera मिलता है, Samsung के आपको यहाँ पर branding दिखती है, और नीचे देखेंगे tuned by AKG, तो जो audio है दोस्तो तो उसमें, वो AKG tuned है, तो काफी बड़ी आपको यहाँ पर audio quality मिलेगी, इसको रखते हैं दोस्तो फिरल के side में देखते हैं, आपको box में यहाँ पर क्या कुछ मिलता है, तो यहाँ पर देखेंगे, सबसे बिल आपको charger मिल जाता है, यह दोस्तो 5-volt 1.5-amp का है, तो यह दोस्तो standard charger है, और इतनी बड़ी battery को इसके थुरू charge करने में बहुत समय लग जाएगा, उसके बाद देखेंगे दोस्तो आता है, इसका type-c cable जो कुछ इस तरह का है, और उसके बाद देखेंगे SIM ejector pin यहाँ पर लगी हुई है, और इसमें कुछ आपको शायद documentation मिलेंगे, जखेंगे थोड़े वो कागजात आपको यहाँ पर मिल जाते है, इसके अंदर चुपे हुए, और उसके बाद यहाँ पर क्या बात है, चुपा हुआ, S pen आपको मिलता है, और यह थोड़ा सा different दोस्तों, मैं आपको निकाल कर दिखा रहता हूँ, और यहाँ पर इसके जो design दोस्तों वो थोड़ी different है, नीचे आपको इस flat surface भी मिलता है इस तरह के का, और काफी हलका सा है pencil जैसा लगता है, एक button भी आपको यहाँ पर दिया गया है, इससे आप बहुत सारे काम यहाँ पर कर सकते है, अपने tablet के अंदर, और इसका reason flat होना गई है, दोस्तों कि आप इसको अपने tablet में इस तरह की से चिपका सकते हैं, आपको magnetic holder मिल जाता है, इसके अंदर आपको काफी low latency मिलती है और इसका जो precious sensitivity है, वो आपको काफी अच्छा मिल जाता है, तो थोड़े अच्छे features आपको यहाँ पर इसमें मिलते हैं, Bluetooth connectivity इसमें नहीं है, तो यह चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है, और बस दोस्तों यहीं इसके box content फटावट से माते हमारे tablet की तरफ, तो यहाँ में देखिए हमारे tablet को boot कर दिया है, setup कर दिया है, और सबसे बले अगर आपने notice कहा रहेगा, तो यह आपको Android 10 पर मिलता है One UI 2 पर चल रहा है, तो काफि सारे One UI वाले features आपको इसमें मिलते हैं, जिसनका आप अच्छे से फाइदा उठा सकते हैं, और security की बात करेंगे दोस्तों तो इसमें आपको fingerprint scanner कहीं पर भी नहीं मिलता है, ना side में ना पीछे, तो आपको सिर face unlock मिलता है, तो आप उसका यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हैं, वैसे साथ में आपको यह Knox के साथ में protected है, तो Samsung Knox भी आपको इहाँ पर इसमें देखने को मिल जाता है, अब display की बात करेंगे दोस्तों तो आपको इहाँ पर 10.4 इंच की display मिलती है, 2000 by 1200 का आपको resolution मिलता है, WUXGA Plus वाला है, जी हाँ, लेकिन यहाँ पर दोस्तों यह TFT पैनल है, येस, यह आपको न IPS है न Super AMOLED है, तो कुछ इस तरह के का है, हाववर brightness आपको यहाँ पर काफी अच्छी मिल जाती है, लेकिन वेवी इंगल से ठीक है, इतने खास नहीं है, अगर आप देखिंगे मैं ऐसे करता हो, ऐसे करता हो, तो display यहाँ प और तो वैसे आपको उस मामले में काफी मज़ा आएगा, performance की बात करेंगे दोस्तों, आपको इसमें Exynos 9611 वाला प्रोसेसर मिलता है, 10NM वाला प्रोसेसर है, 2.3 GHz परे, आप इस प्रोसेसर की हमने काफी बात कर लिया, काफी सारे Samsung के M-series में हमें मिलता है, तो आप चाहे के लिए दोस्तों, इतना भी जाद हम आपको recommend नहीं करूँगा, बाकि overall दोस्तों, जो experience होगा day to day life में, वहाँ पर आपको कोई problem नहीं होगी, उसके अलावा battery के बात करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पर तो भाई, no doubt, आपको 7040 image की battery मिल जाती है, और यहाँ पर आपको जबर स्टेरियो टेस्ट भी करके आपको सुना देता हूँ, उपर आपको speaker मिलता है, नीचे मिलता है dual speaker, AKG tuned है, तो काफी बढ़िया है दोस्तों, काफी loud है, और जो stereo effect आता है, वो भी काफी बढ़िया आ रहा है, तो audio के मालमे में में दोस्तों, मुझी ने लेता है, इस tablet में आपको कोई issue होगा, उसके लावा camera के बात करेंगे, दोस्तों, तो पीछे की तरफ आपको 8 megapixel का single camera मिलता है, सामन तो पता है, यह tablet में आप क्या करते है, तो फिर भी उनने यहाँ पर camera दे दिया, अगर emergency की तौर पर video call करना है, अगर photos वगर लेना है, उस मामले में दोस्तों, यह camera आपको काफी help करेगा, और finally दोस्तों, आते हमारे S Pen की तरफ, यहाँ पर इसमें दोस्तों, आपको बहुत सारे features मिल जाते हैं, वही सारे premium features मिलते हैं, जो आप Samsung की Note series हो, या उनका premium tablet इसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इस पर में एक video भी बनाया था दोस्तों, कि S Pen को कैसा इसमाल कर सकते हैं, क्या-क्या features मिलते हैं, तो वह सारे features आपको यहाँ पर इसमें मिल जाते हैं, लेकिन ए अगर आप painting करते हैं, आप doodles करते हैं, और दूसरे कोई काम करते हैं, notes लिखते हैं, तो वहाँ पर दोस्तों आपको इसके अंदर कोई भी problem नहीं होगी, आपका experience इसके तुरू काफी कमाल का होने वाला है, तो यहाँ पर दोस्तों, finally, अगर मैं अपने opinion की बात करता हूँ, तो मैं आप से एकी चीज़ कहता हूँ, Samsung के lovers जो है, Samsung का ही tablet पसंद करते हैं, उसके अलगा कोई और tab नहीं चाहिए, तो Samsung ने उन लोगों को opportunity दी है, कि आपको 30 असार के अगर आपकी budget है, उसके असपास है, तो आप इस tablet को consider कर सकते हैं, क्योंकि वो S6 जो है, वो तो आपको problem होगी, बाकी बड़ा display दोस्तों, जो content consume करेंगे, वहाँ पर तो आपको मज़ा आजाएगा, लेकिन अगर super AMOLED होता है, इसमें तो मुझे खेल से बहुत मज़ा आता था, बाकी दोस्तों, performance की बात करेंगे, तो Exynos 9611 पुराना processor है, बहुत बार Samsung ने यूज़ किया है, processor ब premium flagship features, जो S10 में मिलते है, S20 series में क्यों ना हो, और Note series में क्यों ना हो, वो सब कुछ आपको इसमें मिल जाते है, तो वो सारे फाइदे आप यहाँ पर उठा सकते है, Bluetooth connectivity नहीं है, बस एक down point है, बाकी तो सब कुछ बढ़िया है, साथ में camera की बात करता हो, तो आपको average मिलता है, अब tablet से लोग camera से photos वगरा लेने के लिए नहीं लेते, tablet emergency में कामा जाता है, दोस्तों, तो rear camera भी सही है, selfie भी अगर video calling करना है, तो वहाँ पर आपको यहाँ पर help हो जाएगी, और battery की बात करेंगे दोस्तों, तो battery इसकी अच्छी है, 7040 image की, अब एक tablet से हम यहीं उमीद करते कि बड़ा tablet हो, तो बड़ी battery भी हो, क्योंकि इतने सारे contents consume करेंगे, तो उतना चलना भी चाहिए, तो I think battery यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाती है, और जाते जाते एक और चीज़ दोस्तों, इसका audio quality मुझे बहुत ही अच्छा लगा है, dual speaker मिलते है, और इसकी जो built है, वो म कुछ नहीं चाहिए, 30,000 के आपकी वजट है, तो Samsung Galaxy Tab S6 Lite आपके लिए best buy हो सकता है, इतने ही है दोस्तों, उस वीडियो में वीडियो पसंद आए कि लाइक करना मिलते हैं, आपसे अगले वीडियो में गने वीडियो के साथ, टेले हैं, वीडियो के साथ, टेले हैं, वीडि स्माले,